Friends, BSc second semester chemistry का आज हम लोग देखने वाले Unit 4 Introductory Medicinal chemistry, ठीक है। ये आपका Unit 4 आज स्टार्ट कर रहे हैं, जिस पे देखेंगे Drug Discovery, दवाओं की खोज। भाई बात करिए, पूरा चैप्टर आपका यही दवाओं पे है, ठीक है। तो ये वाला टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है, दवाओं की खोज कैसे हुई, Drug Discovery क्या क्या होता है इसके अंतर्गत, वो एकदम बेसिक मान लो इस चैप्टर का हम लोग समझने वाले हैं, ठीक है। तो यार प्लीज़ video को लास्ट तक देखना। तो चलो बात करते हैं आपका Drug Discovery होती क्या है, ठीक है। Introductory मेडि-, Medicinal chemistry आपका जो Unit 4 है उसका, ठीक है। Drug Discovery, दवाओं की खोज, नाम से ही पता चलता है इस पर वही होगा ड्रग की डिस्कवरी, अर्थात दवाओं की खोज के बारे में ही बताया जाएगा। तो वही है कि ड्रग की डिस्कवरी हुई कैसे और उसको मार्केट में कैसे लाया जाता है, वही सब बताया जाता है इस पर, ठीक है। तो पढ़ो थ्योरी कह रहा है Drug Discovery वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा औषध विज्ञान अर्थात मेडिस-, मेडिसिनल साइंस के क्षेत्र में नई मेडिसिन्स की खोज करना है या मेडिसिन्स की खोज की जाती है, ठीक है। तो यही आपका Drug Discovery, ठीक है। तो Drug Discovery के अंतर्गत आपको पता चला क्या होता है Drug Discovery पे। Drug Discovery पे आपका होता क्या है, देखो Drug Discovery पे आपको मेडिसिन्स का निर्माण होता है, ठीक है। वो किस किस फॉर्मूले से बनती वो ब-, होता है। जब निर्माण हो जाता है फिर उसकी जब खोज होती है तो उसे कहाँ लाया जाता है, मार्केट पे बेचने के लिए, ठीक है। यही है आपकी Drug Discovery. भाई इतना ही समझो, मेडिसिन्स जो ड्रग होती है उसकी खोज की जाती है और बाद में उसकी मतलब सारी जो उसकी प्रक्रिया पूरी हो जाती है कि उस स्वास्थ्य भी आपका अच्छा रहे, तब वो आपकी मार्केट में बिकने के लिए आती है, ठीक है। अभी आगे भी देखेंगे, आपको बताएँगे पूरा सिस्टम। देखो कह रहा है Drug Discovery वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा औषध विज्ञान के क्षेत्र में नई मेडिसिन्स की खोज की जाती है, ठीक है, नई मेडिसिन्स की खोज की जाती है। अगला पॉइंट देखो, कह रहा है इसके द्वारा ऐसी ड्रग की खोज करना है जिससे व्यावसायिक सफलता, मतलब कि आपके बिजनेस में भी सफलता हो और सार्वजनिक स्वास्थ्य की सफलता हो सकती है, ठीक है। व्यावसायिक सफलता समझ सकते हो, मतलब जो मेडिसिन बनेगी उससे बिकेगी भी तो, तो वही व्यावसायिक सफलता और स्वास्थ्य मतलब हेल्थ की भी आपकी अच्छी के लिए हो, ठीक है, कि मतलब आपका, ठीक है, स्वास्थ्य भी उससे सही हो जब दवाई आप खाओ, ठीक है। जैसे बुखार की तो दवाई खाओ तो बुखार सही हो जाए, ठीक है। तो वही है कि ड्रग की खोज ऐसे हो कि व्यावसायिक भी सफलता हो, मतलब उससे पैसे भी आ सके और सार्वजनिक स्वास्थ्य भी आपका सही हो जाए। तो इस टाइप से आपकी ड्रग की मतलब खोज की जाती है कि वो स-, मतलब एकदम सही ढंग से हो, ठीक है। आप बात करें इसके ड्रग के डिजाइन एंड डेवलपमेंट की, ठीक है, आकार और विकास कैसे होता है, ठीक है। तो वो भी देखो कह रहा है आकार और विकास डिजाइन एंड डेवलपमेंट पे कह रहा है ड्रग डिजाइन जिसे दवा, दवा डिजाइन के रूप में माना जाता है। ड्रग डिजाइन को हम लोग मेडिसिन डिजाइन के रूप में भी कह सकते हो आप, ठीक है।
और अगला पॉइंट है आपका, देखो दवा डिजाइन के रूप में माना जाता है। फिर है दवा की खोज के माध्यम से एक सीमा यौगिक की पहचान हो जाने के बाद ड्रग ड्रग डेवलपमेंट में एक नई दवा को मार्केट में लाया जाता है, ठीक है। मतलब कि जब उसकी आपकी, उसको कहाँ लाया जाता है, मार्केट में, जब उसकी पहचान हो जाती है, उसका डिजाइन हो जाता है, तब फिर वो मार्केट में बिकने के लिए आती है। तो यही है आपकी पूरी मतलब ड्रग की डिस्कवरी, ठीक है। डिजाइन एंड डेवलपमेंट की खोज के माध्यम से एक सीमा यौगिक की पहचान हो जाने के बाद ड्रग डेवलपमेंट एक नई दवा को मार्केट में फिर लाया जाता है, ठीक है। तो सिंपल पहले आपको क्या बताया गया, दवा की खोज, मतलब जो ड्रग है आपका, पहले इसकी आपकी खोज होती है, ठीक है, वो किस किस चीज़ से बना है, उसके फॉर्मूले उससे आपको जब बनता है फिर उसके बाद वो मार्केट में बिकने के लिए आती है, ठीक है। जब उसकी डिज़ाइन पूरी तैयार हो जाती है और मतलब उसकी स्वास्थ्य आपका अच्छा रहता है उसके बाद, ठीक है। तो ड्रग डिजाइन को हम लोग दवा डिजाइन के रूप में भी मानते हैं। देखो यही कहा गया ना, ड्रग की खोज करना जिससे व्यावसायिक सफलता और सार्वजनिक सफलता आपकी दोनों, मतलब आपका हेल्थ भी सही रहे और उससे जो व्यवसाय भी है, मतलब सरकार का जो है उससे उसको पैसा भी आए, उसको लाभ भी हो, ठीक है। वही कहा गया स्वास्थ्य भी आपका ठीक रहे। तो यही है आपकी ड्रग की डिस्कवरी, ठीक है। पूरा पढ़ सकते हो थ्योरी। तो इस चैप्टर पे हमें यही पूरा ड्रग की डिस्कवरी के बारे में ही पढ़ना है। तो कह रहा है ड्रग डिजाइन जिसे दवा डिजाइन कहते हैं, और दवा की खोज के माध्यम से यौगिक की पहचान पहले करते हैं, फिर उसके बाद उसकी डिजाइन और फिर मार्केट पे आती है, ठीक है। तो ये था आपके बाद Drug Discovery की कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हम लोग औषध विज्ञान के क्षेत्र में करते हैं, ठीक है। और इससे आपकी व्यावसायिक सफलता और सार्वजनिक स्वास्थ्य भी सही होना चाहिए, ठीक है। तो इस आधार पर ड्रग की डिस्कवरी होती है, ठीक है। तो भाई ये बात थी आपकी इसके मान लो पूरा बेसिक की। अगले अगर वीडियो अच्छा लगा हो यार तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो पूरी प्लेलिस्ट आपकी बीएससी सेकेंड सेमेस्टर की बनी हुई है, आप जाके चैनल पे चेक कर सकते हो।